हेलो स्टूडेंट्स, मैं संदीप सिंह वेलकम करता हूं आपका Magnet Brains Hindi में, जहां पर मिलता है आपको free education from class seven to twelfth. मतलब यहां पे कुछ चैप्टर्स देखने के बाद आपको किसी भी तरीके का कोई सा भी सब्सक्रिप्शन, कोई पैकेज खरीदने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ती है भाई, क्योंकि हम आपके लिए लेकर आते हैं क्वालिटी कंटेंट एक्सपीरियंस टीचर्स के साथ, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। तो जैसा कि हम मिला करते हैं हमारे Physics सब्जेक्ट के साथ, एंड हम साथ मिलकर के डिस्कस कर रहे हैं हमारे चैप्टर नंबर फिफ्थ, जो कि है गति के नियम। इस चैप्टर के अंतर्गत एक्चुअली जो हम देख रहे हैं वो देख रहे हैं बल तथा गति के नियम को। मतलब एक पोर्शन जहां पे हम डिस्कस कर रहे हैं बल के बारे में, अर्थात जैसा कि हमने डिस्कशन किया हुआ है कि यह है भाई यांत्रिकी, मैकेनिक्स। यहां पे गति के होने वाले कारणों के बारे में भी पढ़ा जाता है। मतलब हम इस चैप्टर में इसे देख रहे हैं कि जो भी गति हो रही है उसके पीछे कारक कौन है। तो हमें पता लगा कि कोई भी ऑब्जेक्ट अगर गति कर रही है, चल रही है, उसका मतलब है कि उसके पीछे कोई ना कोई फोर्स लग रहा है। तो हम उन्हीं को रिलेट करते हुए पढ़ते हुए आ रहे हैं इसको। और अब बारी है हमें इसमें डिस्कस करने की क्या भाई, तो आवेग की। आवेग मतलब Impulse. अब बोले ये तो मतलब नहीं हुआ, तो भाई मतलब सीखेंगे ना इस चैप्टर के अंदर। तो चलिए फटाफट से हम शुरू करते हैं सेशन को। एंड आपको बताते चलूं कि ये जो पोर्शन है, मतलब आज जो डिस्कस करने वाले हैं हम आवेग, ये बहुत बहुत सिंपल टॉपिक है। सिंपल क्यों? क्योंकि इसमें बहुत हद तक की चीजें आपने पहले से पढ़ी हुई है, उनका नामकरण करने वाला हूं मैं, ठीक है। जो आपको मैंने ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन बहुत पहले से सिखा दिया था और ये भी कहा था कि भाई ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशंस जितने भी आपको बताया जा रहा हूं मैं, ये आपको इस चैप्टर को समझने में मदद करने वाली है। अल्टीमेटली मैंने कहा था पूरी Physics को समझने में मदद करने वाली। तो इसका मतलब ऐसा तो नहीं कि भाई हमने ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन नहीं पढ़ा तो ये समझ में नहीं आएगा। अरे भाई बिल्कुल आएगा, बट अगर आपने अभी तक उसको नहीं किया हुआ है या फिर आप उस सेगमेंट पे कभी भी नजर नहीं डाले हैं तो उसको जरूर कीजिए, क्योंकि जो पूरी Physics है उसमें बहुत ज्यादा मददगार होता है हमारा ग्राफ। वो हमारी अंडरस्टैंडिंग डेवलप करता है, हमारे कॉन्सेप्ट क्लियर रखता है एंड लॉन्ग टर्म तक चीजों को याद रखने में मदद करता है। बट अभी इस सेशन को छोड़ के जाने की जरूरत नहीं है, मैं जितनी जरूरत की चीजें होंगी ग्राफिकल से उसको यही इंट्रोड्यूस कराऊंगा और आपको सिखा दूंगा, ठीक है भाई। तो घबराइए, परेशान होइए बिल्कुल भी मत। शुरू करते हैं हम इस सेशन को। ये पूरा सेशन आपके कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है, मतलब आप jee या फिर आप neet एस्पिरेंट है तो भी ये पूरा का पूरा सेगमेंट इंपॉर्टेंट होने वाला है। यहां से जो न्यूमेरिकल्स आते हैं ना वो बहुत आसान होते हैं, मतलब बनने ही है, कोई सवाल ही नहीं पैदा होता कि नहीं बनने, बनेगा ही बनेगा, ठीक है। आइए सबसे पहले हम इस टॉपिक को समझ लेते हैं। आवेग का अल्टीमेट मतलब पता है क्या है? तो आवेग का अल्टीमेट मतलब कुछ इस प्रकार से है कि अगर आपने किसी जगह पे बल लगाया हो और वो बल की इंटेंसिटी कितनी हो इसके बारे में कुछ सोचना हो, मतलब कितनी ताकत से बल लगा है इसके बारे में सोचना है, तो मैं कहता हूं कि जितना कम समय के लिए संपर्कित हुआ होगा ऑब्जेक्ट उतना ज्यादा बल लगेगा। अब बोलोगे आप ऐसा कैसे होता है? तो एक थोड़ा खराब एक्सपीरियंस वाली बात करते हैं, बोले आप नेगेटिव बातें करते हो। मैं नेगेटिव नहीं, ये तो एक्सपेरिमेंट है, मैं क्या कर सकता हूं भाई। होता क्या, हुआ क्या, हुआ ये कि अभी हमारे आ, इस चैप्टर तक में टर्म वन के एग्जाम हुए और टर्म वन के एग्जाम में हमने जो है वो क्या किए होंगे भाई, गड़बड़ कर दिया। तो जैसे ही हमने गड़बड़ की है, अपने पिताजी ने बढ़िया ऐसा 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 रगड़ा, गरम किया और आगे तो आप समझदार है क्या किया होगा। तो मैं बस इतनी सी बात कह रहा हूं कि जब उन्होंने यहां रख के दिया था ना, तब अगर कम समय के लिए यहां पे उनका हाथ चिपका होगा, है ना, ऐसा मारा, ऐसा करते हुए निकल गया चट्टा से बिल्कुल सन्नाटे वाली, उसके बाद सन्नाटा ही होता है भाई, एक आवाज आती है, बाकी तो सब सन्नाटा है। तो उस समय जितने कम समय के लिए पिताजी ने अपने को टच किया होगा उतना ज्यादा तेज लगने वाली है, और जितना ज्यादा देर के लिए कंपैरेटिवली अगर टच करें तो फिर कम लगेगी, है ना। पापा जी तो लगा के चले गए भाई, इसके बाद माता जी आई तो वो क्या कहते, अरे लग गई, चोट लग गई, ऐसा कुछ। तो उनका क्या है, ये कॉन्टैक्ट देखिए, पिताजी ने सट, तो क्या हुआ, पॉइंट टाइम ऑफ कॉन्टैक्ट पे ध्यान रखिएगा, टाइम ऑफ कॉन्टैक्ट मिनिमम था, बहुत कम समय के लिए टकराया और चला गया। और जब माता जी आई तो भैया धीरे धीरे सहला रहे, सहला रहे मतलब क्या, कॉन्टैक्ट टाइम ज्यादा है ना, तो फोर्स का अनुभव कैसा हो रहा है मम्मी के टाइम पे कम, और पिताजी ने जो दिया भैया ज्यादा। ये सिमिलरली देखिए, इन्होंने बॉल को किक किया, जब ये किक करे तो क्या करे, जितने कम समय के लिए किक करेंगे, मतलब जितने कम समय के लिए टकराव होगा उतनी तेज फोर्स होगी, बस इतना सा ही इंपल्स, खत्म। पढ़ेंगे सीखेंगे इसके definition and all, but the reality आपको समझ में आनी चाहिए क्या, कि अगर किसी दो ऑब्जेक्ट के बीच में फोर्सेस लग रही है, कौन सी फोर्स, कॉन्टैक्ट फोर्स, स्पर्शी बल की बात करो, जितना कम समय के लिए संपर्क में आएगा बल का मान उतना ज्यादा होगा। इसको और अच्छे से समझ सकते हैं कैसा, तो बोले पहले ही थपाड़े खिला दिए, इसके बाद कह रहे हो और अच्छे से समझ सकते हैं। अब नहीं खिलाऊंगा भाई, मैं तो बस ऐसे ही समझा रहा था इसके लिए कि ये वाला ना क्या लंबे दिन तक याद रहता है। चलो, हमने एक बॉल लिया और बॉल को ये दे मारा दीवार पे, बॉल लिया और दीवार पे दे मारा। अच्छा एक बात बताइए, जितनी तेजी से बॉल को मारता हो उतनी तेजी से बॉल रिटर्न बैक भी आता है ना। धीरे से मारता हो बॉल धीरे से बाउंस बैक होके आता है, तेजी से मारता हो बॉल तेजी से बाउंस बैक होके आता है। क्या मतलब समझ में आती है? यही तो जो सिखा रहा हूं कि दीवार पे अगर तेजी से मारा है मतलब क्या, टाइम ऑफ कॉन्टैक्ट बॉल का दीवार के साथ में मिनिमम रहा होगा तो फोर्स ज्यादा रहेगा, इसलिए ज्यादा दूर तक आ रही है। या फिर आप ये कहिए कि मुझे ज्यादा बल लगाना पड़ा था, अगर मैं चाहता हूं कि मिनिमम टाइम ऑफ कॉन्टैक्ट हो वॉल एंड बॉल के बीच में तो, एंड अगर मैक्सिमम टाइम ऑफ कॉन्टैक्ट करना है तो आप धीरे से मारिए, ऐसा गया आया। यहां पे आपको दिख पा रहा होगा, ये देखिए इसके ऊपर जब बॉल लग रही है तब बहुत कम टाइम ऑफ कॉन्टैक्ट है। आइए जरा देखते हैं डेफिनेशन को। तो कहते हैं क्या कहते हैं भाई, किसी पिंड पर लगने वाला बल तथा वह समय अंतराल जिसमें वह पिंड पर आरोपित हो रहा हो, इन दोनों के गुणनफल को आवेग कहते हैं, इंपल्स कहते हैं, और इसे आई से प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं इसको? इंपल्स आई से प्रदर्शित करते हैं। ठीक, आगे बढ़ते हैं। अब इसको कैसे हम एक्सप्लेन करें, तो क्या कहा, लगने वाला बल तथा समय अंतराल, यही दो बातें थी ना, लगने वाला बल तथा समय अंतराल। इंपल्स मतलब I, I equals to F into del T, मतलब आवेग बराबर बल गुणे समय अंतराल। समय अंतराल कौन सा वाला, ये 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 टकराने वाला, जब जब कांटेक्ट में आया तब का। ठीक, तो मतलब आवेग बराबर हो गया बल गुणे समय अंतराल। मैंने कहा था ना बहुत सिंपल सा टॉपिक है, देखिए कितना सिंपल है। अच्छा यूनिट क्या कहेंगे भाई, तो बल को लिखते हैं न्यूटन, और टाइम के इंटरवल को किससे लिखेंगे, सेकंड्स, तो न्यूटन सेकंड्स। और न्यूटन क्या होता है भाई, तो एक होता है केजी मीटर पर सेकंड स्क्वायर, है ना। न्यूटन मतलब क्या, KG metre per second square into एक समय अंतराल का सेकंड ऊपर आ जाए, कैंसिल कर दीजिए, क्या बचा, KG metre, sorry per second भी है ना, केजी मीटर पर सेकंड। अर्थात मैं कह सकता हूं क्या कि ये जो है इंपल्स सदिश राशि है तथा दिशा पिंड पर लगने वाले बल की दिशा में ही होगी। इसकी जो दिशा होगी वो किधर होगी, जिस डायरेक्शन में आपने बल लगाया है उसी दिशा में होगी। जो इंपल्स होगा उसकी दिशा लगाए गए बल की दिशा में होगी। कोई दिक्कत परेशानी आई थिंक इसमें नहीं होनी चाहिए। इंपल्स मतलब फोर्स इंटू टाइम, इंपल्स मतलब फोर्स इंटू टाइम। और टाइम कैसा, तो ये डेल्टी लिख रहे हैं, डेल्टी मतलब टाइम इंटरवल, छोटा सा टाइम चाहिए भाई, बिल्कुल मिनिमम से मिनिमम टाइम चाहिए। आइए और आगे हम जरा इसकी बात करेंगे, तो इसके लिए कुछ एग्जांपल्स देख लीजिए। जैसे तेजी से आते हुए गेंद का कैच लेना, भाई इसमें इंपल्स का ही गेम है। हाँ, थोड़े से किल को ठोकना, ये भी तो था क्या। जैसे आप देखिए मैंने जो पॉइंट ऑफ टाइम की जो बात कर रहा था उसमें जरा समझिए, ये रहा हथौड़ा, हथौड़ा नहीं भैया किल है ना। अब माना किल, ठीक है, तो ये रहा किल, हमने लिया हथौड़ा, ये ठक ये ठक, क्या होता है भाई, जैसे ही हम हथौड़े से किल को ठोक रहे होते तो यहां पे जाकर के ऐसा ऐसा चिपकाते क्या, ऐसा करके रख दिया, फिर चल ये धप ये धप, ऐसा होता क्या, नहीं, ऐसा होता टन टन ऐसा। ये क्या होता है, पॉइंट ऑफ मतलब कॉन्टेक्ट ऑफ टाइम जो है ना उसको कैसा रखते हैं, मिनिमम रखने की कोशिश करते हैं ताकि तेजी से झटका इसमें लगे और ये किल जो हो वो ठुक जाए। Got my point? I think yes. भाई समझ में आ गई होगी इतनी सी बात कि भैया इंपल्स का गेम है क्या कि फोर्स तो लगेगा लेकिन टाइम मिनिमम रखना होगा, ठीक है। और भी बहुत सारे एग्जांपल्स इस तरीके से बताया मैंने, जो कुछ भी दो एक आपके लिए लिख दिए। आगे बढ़ता हूं मैं, अब जरा मैं बात करना चाहता हूं आवेग संवेग प्रमेय की। संवेग जो देखा था वो देखा था हमने क्या भाई, तो हमने उसको समझा था मास इंटू वेलोसिटी, ठीक है, संवेग मतलब द्रव्यमान इंटू वेग। जबकि हम यहां पर देख रहे हैं बल, मैं थोड़ा सा पीछे आता हूं फिर मैं यहां पे आऊंगा। देखिए Impulse की अगर मैं बात करता हूं तो इंपल्स हमने क्या देखा भाई, फोर्स इनटू डेल टी, ठीक है ना। जब यूनिट की बात करते हैं क्या दिख रहा है, केजी मीटर प्रति सेकंड। अब जरा मैं बात करूं किसकी, संवेग की। संवेग क्या होता है भाई, तो संवेग होता है मास इनटू वेलोसिटी। क्या होती है, मास इनटू वेलोसिटी। मास का मतलब कितना भाई, तो ये भी तो है केजी मीटर पर सेकंड। अब अगर मैं यूनिट वाइज देखता हूं, जरा आराम से समझिएगा, यूनिट वाइज में देखता हूं, जैसे कि हमने बात करी थी विमीय सूत्र जो चैप्टर आया है क्लास 11th में, उस चैप्टर में यही बातें सिखाई गई हैं भाई। क्या सिखाई गई हैं कि हम इकाई देख करके भी विमीय सूत्र के और उसके अकॉर्डिंगली हम फॉर्मुलेट करने की कोशिश करते हैं। मतलब मैं कुछ कहना चाह रहा हूं आपसे कि इंपल्स जो है वो भी द्रव्यमान और मीटर पर सेकंड पर भी निर्भरता करती है, और जो मोमेंटम है ये भी केजी मतलब द्रव्यमान और वेग के ऊपर भी निर्भर है। मतलब इन दोनों में अब आपस में कुछ ना कुछ तो संबंध होना ही चाहिए, क्योंकि आपको ये दोनों संबंधित दिख ही रहे, कुछ दोनों की यूनिट सेम दिख रही है मुझे तो, तो कुछ ना कुछ तो रिलेशन होगा ही होगा इन दोनों के बीच में। इसी बात को हम प्रूव करते हैं कहां पे भाई, तो हम इसको प्रूव करने के लिए आ चुके हैं आवेग संवेग प्रमेय पे। कहां पे आ गए, आवेग संवेग प्रमेय। तो देखिए आवेग संवेग प्रमेय बहुत ही आसान सा काम है, मैं यहां पे आपको डिराइव करा दूंगा। साथ ही मैं आपको एक इमेज दिखाना चाहता हूं। ये देखिए यहां पे जैसे ये बाउंस बैक हुआ, ये एक मेजरिंग डिवाइस ऐसा कह सकते हैं। मैंने जब इसके ऊपर जो फोर्स लगता है उस फोर्स को हमने क्या किया, मेजर किया और उसको ग्राफिकली रिप्रेजेंट किया। तो मुझे जो ग्राफिकली रिप्रेजेंटेशन मिला है ये देखिए, ये इंपल्स के लिए बना लिया हमने ये, और अगले वाले में अगर हमने दोनों सेम ही चीज है, ये एरिया और ये एरिया, ठीक है, इसी के बारे में हम बात करना चाह रहे हैं कि इंपल्स और जो हम नॉर्मली फोर्स मेजरमेंट करते हैं वो, इन दोनों में क्या डिफरेंसेस समझ में आता है, क्या है दोनों डिफरेंसेस। तो सबसे सिंपल सा काम, हमें जो पता है हम वो काम करते हैं। हम जरा बात करना चाह रहे हैं न्यूटन सेकेंड लॉ से, ठीक है, क्योंकि देखिए बल और संवेग के बीच में वही रिलेशनशिप देंगे। तो न्यूटन के द्वितीय नियम से, आइए इधर दिखाता हूं मैं, हम कहना चाह रहे हैं न्यूटन के द्वितीय नियम से, ठीक है, क्या है भाई, न्यूटन के द्वितीय नियम से। अब न्यूटन के द्वितीय नियम क्या कहता है, तो उसके लिए जरा हम समझते हैं। हम करने क्या जा रहे हैं भाई, तो हम करने जा रहे हैं यहां पर आवेग संवेग, आवेग संवेग प्रमेय। अब प्रमेय तो पता ही भाई, कंडीशनली प्रूव करूंगा मैं, कंडीशनली ही प्रूवन होता है। तो देखिए न्यूटन के द्वितीय नियम से, न्यूटन के द्वितीय नियम से क्या कहते हैं भैया न्यूटन के द्वितीय नियम से? तो हमें पता है फोर्स इज इक्वल्स टू होता है डीपी अपॉन में डीटी। I think किसी को भी एतराज नहीं होना चाहिए। लगाया गया बल संवेग परिवर्तन की दर के समानुपाती होता है। ये क्या है? ये संवेग में परिवर्तन है, डीपी अपॉन डीटी मतलब संवेग में परिवर्तन और डीटी मतलब क्या? दर। ठीक है, ये क्या कहते हैं? बल जो होता है ये बराबर होता है किसके? संवेग परिवर्तन की दर के। अब चूंकि आपको पता है दर कैसे निकालते हैं, दर निकालने का मतलब है टाइम से डिवाइड करना। तो ये हो गई बात खत्म। मैं तिर्यक गुणा कर दीजिए तो डीपी इक्वल्स टू मुझे मिल गया F D T. I think कोई दिक्कत परेशानी नहीं होनी चाहिए। अब मैंने क्या किया, दोनों तरफ दोनों तरफ समाकलन करने पर, तो दोनों तरफ समाकलन लेने पर क्या मिल गया भाई? तो इधर मिल गया डीपी, इधर मिल गया क्या? एफ टाइम्स ऑफ डीटी। अब इसको थोड़ा सा और समझा जाए अगर पॉइंट से, तो ऐसा मैं कुछ कह सकता हूं क्या कि भाई ये जो टाइमिंग है, है ना, और ये जो डीपी लिखा हुआ है, इसके लिए कर्व दिखाता हूं। ये जो आपको कर्व दिख रही है, ये कर्व, इसको मैं एक स्मूथ कर्व के रूप में आपके लिए एक्सप्लेन कर देता हूं ताकि आपको ये समझ में आ जाए बातें। देखिए सपोज इस तरीके से मेरे पास में एक इंपल्स के लिए, मतलब फोर्स और टाइम के बीच में रिलेशनशिप गिवन है, ठीक है। अब क्या हो रहा है यहां पे, तो मैंने कहा कि एक छोटी सी डिस्टेंस, कितनी सी ले लीजिए भाई, ये छोटी सी, ये एक छोटा सा एरिया, ठीक है। मैं कहता हूं कि भाई इसको लिखूं मैं अगर कि ये P1 है और ये अप टू P2, और टाइमिंग कहता हूं P1 जो मोमेंटम है वो जीरो पे और टाइम t पर, T1 T2 भी ले सकते हैं, बाद में जीरो कर सकते हैं। तो अगर इंटीग्रेशन ऑफ dp करूंगा, जहां पे फंक्शन नहीं होता वहां पर सेम वही आ जाता p, P1 से P2 तक, और इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो f तो बाहर आ गया क्योंकि इंटीग्रेशन सिर्फ और सिर्फ किसका होना है, t का। तो ये हो गया dt zero से t तक। इसी के आगे सॉल्व कर देता हूं। ये क्या कहती है भाई कंडीशन, कंडीशन कहती है कि upper limit माइनस क्या कर दीजिए, लोअर लिमिट। तो अपर लिमिट, इस P की जगह सबसे पहले अपर लिमिट मतलब P2 put कीजिए, क्या मिल गया, P2 minus P1, P2 minus P1 which is equals to F times of, यहां पे क्या मिल जाएगा भाई, dt का इंटीग्रेशन t, जीरो से t। अगेन मैं इसको समझा दूं, देखिए अगर आपके पास में यहां पर d ऑफ t गिवन है तो इसका इंटीग्रेशन नहीं है, मतलब यहां पर मैं मान सकता हूं वन इंटू डी टी। अगर ये मैंने वन इंटू डी टी माना है तो इसको मैं मान सकता हूं t की power zero into D T. कुछ नहीं दिया तो एक का गुणा, एक की जगह t की पावर जीरो, t की पावर जीरो क्यों, क्योंकि anything raise to the power zero is one, तो ये हो गया वन। अब क्या करेंगे भाई, तो ये फॉर्म कहता है पावर को एक से बढ़ा के डिवाइड कर दीजिए, तो t की power zero plus one upon zero plus one हो गया इंटीग्रेशन, तो t की पावर वन अपॉन वन मतलब कितना t, ये इसीलिए लिखा। यहां पर p भी सिमिलरली होगा, सिमिलरली p, dp होता तो p हो गया। अब ये p2 minus P one is equals to F times of t, नीचे क्या है जीरो, तो डायरेक्टली t लिख सकता हूं। अगर मैंने यहीं पर देखिएगा, अगर इसको t1 और इसको t2 लिखा होता तो इसको भी क्या लिखना पड़ता मुझे, इसको t1 और इसको t2, तब मैं क्या करता, तो तब मैं करता t2 minus T one, अर्थात मैं क्या कह रहा होता है डेल पी बराबर हो गया F times of del T। क्या हो गया, डेल पी बराबर F times of del T। और एक बात समझ में आ रही है क्या, तो भाई आपको देखिए डेल पी बराबर F times of del T होता क्या है, तो चूंकि F times of del T is equals to हमने लिखा आई इंपल्स आवेग, तो इसको क्या पुट कर लूं, ये हो गया आवेग। मतलब ये हमने पूरा, पहले तो छोटा सा एरिया लिया था ये T1 से T2 तक का, अब हमने पूरा एरिया ले लिया, ये पूरा, ये जितना भी आपको एरिया दिख रहा है हमने अभी क्या कर लिया, ये पूरा ही एरिया निकाल लिया। तो ये पूरा ही एरिया, ठीक है, पूरा ही एरिया अल्टीमेटली किसको बता रही है, संवेग को। मतलब जो क्षेत्रफल निकालेंगे, ठीक है, वो किस चीज को इंडिकेट करेगी भाई, आवेग, इंपल्स को। ये है हमारा impulse and momentum theorem, impulse momentum theorem. यहां पे दिख रहा है आपको ये मोमेंटम इक्वल्स टू क्या मिल गया, इंपल्स। आइए जरा देखते हैं हम यहाँ पे, तो बात समझ में आ गई होगी अब तक कि भाई अगर मैंने न्यूटन के द्वितीय नियम से लिखा तो आरोपित बल संवेग परिवर्तन की दर, तिर्यक गुणा क्या है एफ डी टी डी पी, अगर दोनों तरफ हम ये कहते हैं समय अंतराल जीरो से टी तक में संवेग पी वन से बदल के पी टू हो जाता है, तब दोनों तरफ का समाकलन ले लीजिए, क्या मिला, तो एफ डी टी और इधर में डी पी। अल्टीमेटली इस डी पी को ओपन करेंगे तो पी मिलेगा P two minus P one. इस एफ डी टी को, ये integration of F D T को, इसी को कहते हैं हम संवेग, सॉरी आवेग, तो आवेग बराबर P two minus P one, जो ये हमने बात करी है। आई बराबर डेल पी, मतलब आई बराबर क्या, P two minus P one.
यानी इसको लैंग्वेज में लिखूं तो मैं लिख सकता हूं आवेग बराबर संवेग परिवर्तन। अच्छा, एक मजेदार बात समझ में आ रही है क्या? मैं आपको दिखाता हूं, ये इसी के लिए लिखा था मैंने। बल बराबर होता है संवेग परिवर्तन की दर, जबकि आवेग बराबर क्या है भाई? संवेग परिवर्तन। मैं एक काम करता हूं, इसको ऊपर ले चलता हूं ताकि आपको कंपेयर कराने में आसान हो। लीजिए यहां लिख दिया। आप दोनों बातें समझिए, क्या समझ में आ रहा है आपको? यहां पे समझ में आ रहा होगा बल जो है वो संवेग परिवर्तन की दर है, जबकि आवेग जो है क्या है भाई? आवेग जो है ये आवेग हमारी संवेग परिवर्तन है, दर नहीं है। अगर मैंने इस आवेग को टाइम से डिवाइड कर दिया तो ये बन जाएगा बल, तो इधर भी करना पड़ेगा टाइम से डिवाइड, तो ये क्या बन गया? ये हो गया बल। ये क्या बन गया? ये बन गया बल। लेकिन अगर मैंने इस टाइम से डिवाइड नहीं किया है, यानी दर नहीं निकाला है, तो ये क्या है? ये आवेग है। इस बात को बहुत आराम से, बहुत आसानी के साथ में आप याद रख सकते हैं। क्या याद रख सकते हैं कि भाई बल जो होता है वो संवेग परिवर्तन की दर होता है, जबकि आवेग जो है ये क्या है? ये संवेग परिवर्तन है सिर्फ, ठीक है, दर वर कुछ नहीं, ये सिर्फ और सिर्फ संवेग में परिवर्तन है, ठीक। तो देखिए अब यहां से आपको एक बात समझ में आ सकती है कि आप चाहे यहां पर इंपल्स कैलकुलेट करें या एवरेज फोर्स, यहां पे फोर्स कैलकुलेट किया गया, ये दोनों ही अल्टीमेटली, ये दोनों ही देखिए, ये दोनों ही ग्राफ जो कैलकुलेटेड है, इन दोनों का एरिया सेम है, दोनों का जो एरिया आया वो सेम है। अब चाहे आप एक कांस्टेंट फोर्स की बात कर लें या फिर आप कैसी बात करें एक वेरिएबल फोर्स की, क्या होता है मैं ग्राफिकली आपको शो करना चाह रहा हूं। इसके पहले जरा जो आखिरी लाइन जो आई है उसका स्टेटमेंट आप चाहें तो स्क्रीनशॉट रख लें कि भाई अतः आवेग कुल संवेग में परिवर्तन के बराबर होता है, इसे ही आवेग संवेग प्रमेय कहते हैं। यही मैं अभी आपको सिखा रहा था। अच्छा, अब जरा हम कुछ ग्राफिकली बात करते हैं। तो देखिए सबसे पहले मैं बात करना चाहूंगा कि जब एक पिंड एक निरंतर बल कार्यरत हो, जब एक पिंड पर क्या हो, एक निरंतर बल कार्यरत हो, कांस्टेंट फोर्स कार्यरत हो, तो कांस्टेंट फोर्स कार्यरत होगा तो फोर्स टाइम ग्राफ जो हमने यहां पर बनाया था, ये रहा, ये लिखा नहीं था भाई, लिख देता हूं मैं, ये टाइम है और यहां पे क्या है, ये फोर्स है, ये force time graph. Force time graph जो है, ये जो हमने बनाया है, ये किसके लिए बनाया, ये वेरिएबल टाइम के लिए। अगर कांस्टेंट टाइम होगा, सॉरी कांस्टेंट फोर्स होगा, तो बिल्कुल ऐसे दिखेगा आपको, मतलब आयताकार रूप में दिख जाएगा। अब अगर ये आयताकार रूप में दिख रहा है, यहां पे आपको कैसा दिख रहा है, आयताकार रूप में, यानी यहां से वही बात हो रही है। देखिए T1 से T2, आपको एक बात तो ध्यान में होगा ना भाई कि जो इंटीग्रेशन होता है वो अल्टीमेटली क्या है, तो एडिशन है। इंटीग्रेशन जो होता है, समाकलन जो होती है वो सबमिशन है भाई, वो जोड़ है। किसका, क्षेत्रफल निकालने का तरीका है।
अगर अब यहां पर ये जो पूरा क्षेत्रफल होगा, वहां पे हमने क्या निकाला, अल्टीमेटली क्षेत्रफल ही तो निकाला। ये जो पूरा क्षेत्रफल आप देख पा रहे होंगे, ये कंप्लीट क्षेत्रफल निकालना है, तो क्या यहां इंटीग्रेशन लगाऊं? भाई इंटीग्रेशन उसी के लिए लगाते हैं, आप चाहें तो लगाइए, अलग नहीं आएगा। बट यहां तो सीधे आयत दिख रहा है तो आयत का क्षेत्रफल लिख दीजिए ना, बात खत्म। आवेग अगर यहां पर निकालना है तो सीधे क्या, तो आयत का क्षेत्रफल। तो देखिए मान लीजिए किसी पिंड T1 से T2 तक के समय के लिए एक अचर बल F काम कर रहा है, एक फोर्स काम कर रहा है। बल समय ग्राफ समय अक्ष के समांतर एक सीधी रेखा AB है, जैसा कि चित्र में दिख रहा है। तब आपको इंपल्स निकालना है, मतलब क्षेत्रफल निकालना है, इंपल्स निकालना है। इंपल्स आपने क्या कहा, आवेग आपने क्या कहा, आवेग मतलब आपने कहा कि आप निकालिए बल गुणे समय। तो हमने ये बल और समय ग्राफ बना दिया। बल मतलब आपको क्या दिख रहा है, वाई एक्सिस, और समय मतलब आपको क्या दिख रही है, एक्स एक्सिस। अब आपको यहां पे क्या दिख रहा है, तो Y axis into X axis, Y axis into X axis. याद कीजिए आपको क्या लिखवाया था मैंने, मैंने लिखा था क्षेत्रफल। और यही बात मैंने आपको बोला था कि भाई अभी जो हम वेलोसिटी टाइम ग्राफ पढ़ रहे थे, है ना, पिछले चैप्टर में, एंड हम उसमें पढ़ रहे थे कि भाई displacement time graph, distance time graph, है ना, पोजीशन टाइम ग्राफ, तब मैंने आपको सिखाया था कि भैया ग्राफ तो ऐसे ही दिखेंगे, लेकिन उनका स्लोप यहां की वैल्यूज बदलने के बाद स्लोप अलग बात को निर्धारित करेगी, उसका क्षेत्रफल अलग बात को निर्धारित करेगा। अब यहां पे क्षेत्रफल देखिए ना क्या निर्धारित कर रहा है, यहां पे क्षेत्रफल निर्धारित कर रहा है आवेग को, जबकि यही आपको ध्यान में होगा वेलोसिटी टाइम ग्राफ होता था और उसका क्षेत्रफल निकालते थे तो क्या निकालते थे भाई, तो वेलोसिटी टाइम ग्राफ का क्षेत्रफल डिस्प्लेसमेंट बताता था भाई। लेकिन अब देखिए पता कैसे चला मुझे कि आवेग बताएगा, तो मैंने आपको इसीलिए सिखा रखा है क्या कि हमेशा किसी ग्राफ में या तो क्षेत्रफल या फिर स्लोप, दो चीजें निकालनी होती है। मैं यहां अगर क्षेत्रफल निकालता हूं तो मुझे क्या मिला, मुझे मिला y axis into x axis. क्षेत्रफल तो ऐसे निकलता y axis into x axis. Y axis के क्वांटिटी को रख दीजिए, क्या मिला, बल। एक्स एक्सिस के क्वांटिटी क्या थी, समय। बल गुणे समय अभी हमने क्या पढ़ा, आवेग, तो ये आवेग को रिप्रेजेंट कर रहा है। मतलब किसी भी टाइम इंटरवल में फोर्स टाइम ग्राफ का जो क्षेत्रफल होगा, ध्यान से सुनेंगे इस लाइन को, फोर्स टाइम ग्राफ का जो क्षेत्रफल होगा वो आवेग को निरूपित करेगा। फोर्स टाइम का जो क्षेत्रफल होगा वो हमेशा ही आवेग को निरूपित करेगा। और यहां पे आपको दिख गया, मतलब A B C E D, A B C D का क्षेत्रफल जो है वो क्या है, A D into A B. मतलब ए डी का तात्पर्य क्या कहता है, ये ए डी क्या है, तो ये एफ है भाई, बल है। और डी सी जो है, ठीक है, या ए बी कहिए या डी सी कहिए, इसकी बात।
ये कैसे निकलेगा? तो यहां से यहां तक ये पूरा ये T2 है और यहां से यहां तक ये कितना है, ये T1 है। तो एक T2 हो गया, T1 हो गया, तो अल्टीमेटली बचा हुआ पोर्शन कितना हो गया, T2 minus T1। तो मल्टीप्लाई कर दिया T2 minus T1, यानी डेल टी कह लीजिए, टी कह दीजिए, मतलब समय अंतराल टी में बल F के आवेग का परिमाण है। यानी यहां पर जो क्षेत्रफल निकलेगा वही बल का परिमाण है, आवेग का परिमाण है। अब जरा मैं बात करता हूं वेरिएबल फोर्स। जब वेरिएबल फोर्स होगा तब तो ऐसा कुछ मुझे मिलेगा नहीं। ये देखिए वेरिएबल क्या है, एक कांस्टेंट, एक, एक रेट से, एक रेट से ये बढ़े गया, बढ़े गया, बढ़े गया और ये कम हो गया। नॉर्मली जो फोर्स लगता है ना, जो हम रियल प्रैक्टिस में देख पाते हैं, वो इसी तरीके का होता है। आप ऐसा समझिए, जैसे आपने बॉल को दीवार पे मारा था, बॉल जस्ट जाके अभी टच हुआ ही हुआ होगा, बिल्कुल इनिशियल फेज में यहां पे होगा, लेकिन पूरा ही फोर्स उस पर लगना है तो बहुत ही क्विक टाइम पे ये गया होगा और ये वापस। इंपल्स को और अगर मैं बनाऊं ना तो देखिए, अगर ये ऐसा स्पाइक बनता है मतलब इसमें इंपल्स का मान और ज्यादा है। क्यों? क्योंकि इसका टाइम इंटरवल देखिए इतना ज्यादा है और इसका टाइम इंटरवल देखिए और कम कर दिया मैंने। और अगर टाइम इंटरवल को कम कर दीजिए तो इंपल्स का मान और ज्यादा होगा, मतलब जो इंपैक्ट ऑफ फोर्स होगा वो और ज्यादा होगा। देखिए और भी छोटा कर सकते हैं क्या? तो बिल्कुल कर सकते हैं, ठीक। मतलब टाइम इंटरवल को जितना मैं छोटे कर, छोटा करते चले जाऊंगा, अल्टीमेटली इंपैक्ट ऑफ इंपल्स ज्यादा होता जाएगा, क्योंकि impulse equals to force into del T. ठीक है, तो यहां पर कैसे निकालेंगे? तो मान लीजिए किसी परिमाण में परिवर्तनशील बल किसी पिंड पर समय T2 minus T1 यानी T के लिए कार्यरत है। अब बल समय ग्राफ एक वक्र है ABC। ABC क्या है? एक वक्र है, जैसा कि चित्र में दर्शाया गया। ये देखिए, A से गए BC, ठीक है। समय अंतराल T में F का आवेग तो कैसे निकालते भाई? ऐसे बल को तो निकालने के लिए, ऐसे आवेग को निकालने के लिए अल्टीमेटली इंटीग्रेशन करना पड़ेगा भाई, छोटे छोटे टुकड़ों में। इस टुकड़े का निकाल लिया, फिर इसका निकाल लिया, फिर इसका निकालेंगे, फिर इसको, फिर इसका निकालेंगे, फिर इसको ऐड करेंगे। तो इन सभी के ऐड करने को ही, इस सभी को ऐड करने को ही क्या कहते हैं? इंटीग्रेशन, समाकलन। ये होता है भैया जीरो से टी तक एफ डी टी, मतलब बल समय वक्र एबीसी के अंतर्गत आने वाला क्षेत्रफल। यानी सीधी लाइन में मैं कहूं तो मैं कहता हूं एक बात कि भाई बल समय, बल समय वक्र के अंतर्गत आने वाला क्षेत्रफल सदैव क्या करता है भाई, तो सदैव आवेग को निरूपित करता है। यह बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, यानी आपको जहां कहीं भी मिलने वाला वो इसी तरीके से मिलने वाला है। और ये आसान हो गया ना, एरिया निकाल देंगे हमारा काम हो जाया करेगा। कहीं पे भी कुछ भी क्वेश्चन आएगा उसमें क्या करेंगे, एरिया निकालेंगे और हमारा काम इजीली हो जाएगा। ठीक है, चलिए, तो चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट रख सकते हैं। ठीक, तो भाई यहां तक जो हमने देखा वो क्या देखा भाई, हमें डिस्कस करनी थी हमारे इंपल्स के बारे में, और हमने अपने इंपल्स को डिस्कस किया, समझा, सीखा कि इंपल्स है क्या। तो इंपल्स मतलब समझ में आया कि भाई ये फोर्स ही एक तरीके से, लेकिन force into time of contact, बल इनटू टाइम ऑफ कॉन्टैक्ट, मतलब कितना बल लग रहा है और कितने समय के लिए लग रहा है, इन दोनों का प्रोडक्ट होगा, उसी को आवेग कहते हैं। आवेग का मान ज्यादा चाहिए तो डेल टी का मान बिल्कुल कम से कम होती चली जाए, ठीक है ना। चलिए, तो भाई इसी तरीके से बाकी कोर्स कंटेंट के लिए आप क्या करते हैं, तो आप सिंपली आते हैं हमारे magnet brains पर, एंड यहां पर आपको सभी course content free of cost देखने को मिल जाता है। जैसे कि आप यहां पर देख पा रहे हो, Magnet Brains आपके लिए CBSE English medium and Hindi medium both लेकर के आती है। मतलब क्या भाई, सीबीएसई से घबराना नहीं है, अल्टीमेटली एनसीईआरटी बेस्ड क्लासेस हैं, एंड यहां पर एनसीईआरटी बेस्ड आपको हिंदी मीडियम में भी कंटेंट एंड इंग्लिश मीडियम में भी कंटेंट देखने को मिल जाता है। क्योंकि most of the board CBSE की जो एनसीईआरटी बुक थी उसी को अब फॉलो करती है, इसका मतलब होता है कि ये अल्टीमेटली सभी स्टेट बोर्ड्स के लिए वैलिड है। मतलब आप किसी भी स्टेट बोर्ड में हो, आप यहां से अपनी पढ़ाई जारी रख सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप NTSE, olympiad, CUET, iit jee, NEET की प्रिपरेशन करें तो भी नहीं घबराना है। इसके लिए भी Magnet Brains आपको लेकर के आता है क्वालिटी कंटेंट, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। साथ ही यूपी एंड बिहार बोर्ड के लिए तो एक्सक्लूसिव प्लेलिस्ट मिल जाता है आपके बोर्ड के अकॉर्डिंगली सब कुछ, ठीक है। आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स, आपके इस साल के लिए सैंपल पेपर्स एंड आपके बोर्ड के अकॉर्डिंगली जितने भी चैप्टर्स हैं वो सब कुछ, अगर कुछ चैप्टर्स आपके एनसीईआरटी से अलग भी हैं वो भी लेकर के आते हैं हम। साथ ही साथ अगर आप इंग्लिश स्पोकन सीखना चाहते हैं, मतलब आप अंग्रेजी बोलना चाहते हैं, क्योंकि भाई ये एक इंटरनेशनल लैंग्वेज है एंड हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए तो स्पेसिफिकली इसकी बहुत ज्यादा जरूरत पड़ती है, क्योंकि ये आपकी पर्सनालिटी डेवलपमेंट, आपकी पर्सनल ग्रोथ के लिए भी बहुत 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 ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप जरूर विजिट कीजिए इस सेगमेंट में भी। एंड अगर कोई bank, insurance, RRB, SSC, CAIIB, JAIIB, UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए भी Magnet Brains उनके साथ है, क्योंकि Magnet Brains सब कुछ लेकर के आते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। अब तो आपके लिए एक्सक्लूसिवली ई बुक्स भी अवेलेबल है, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप जाइए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां से लिंक को फॉलो कीजिए एंड आप अपने खुद के लिए ई बुक्स भी ऑर्डर कर सकते हैं। यहां पर आप हमसे किसी भी माध्यम से जुड़ सकते हैं, लाइक जैसे अभी आप यूट्यूब के माध्यम से जुड़े होंगे, हमें हमारे वेबसाइट के माध्यम से आप जुड़ सकते हैं, हमारे ऐप के माध्यम से जुड़ सकते हैं, साथ ही social media platform like Facebook, Instagram, Twitter, Telegram पर भी हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, अपनी समस्याएं साझा कर सकते हैं, अपने सुझाव साझा कर सकते हैं। एंड वन मोर थिंग, जब इतना सब कुछ Magnet Brains लेकर के आया है, वो भी एक हाई क्वालिटी एजुकेशन कमिट करता है, तो सीधी बात है भैया कि आपकी भी एक छोटी सी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। क्या? तो अभी फटाफट से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड इसे अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिए भाई, क्योंकि उन्हें भी तो बताना है कि Magnet Brains लेकर के आता है क्वालिटी एजुकेशन, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। तो बने रहिए हमारे साथ, हम मिल रहे हैं इस चैप्टर के और भी कुछ नए कॉन्सेप्ट्स, नए टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।